Hello everyone, welcome back to our channel Sunshine Fortunes Education. मेरा नाम Gunjan Malhotra है। देखिए, हमारा मिशन है कि हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को सही गाइडेंस दे सकें और सही डिटेल्स इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर सकें। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नीचे दिए हुए बेल आइकन पे हिट कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए एंड अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेंबर्स के साथ शेयर कीजिए ताकि चैनल की रीच बढ़े और ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स की जो हेल्प है वो हो सके। आज का जो वीडियो है इस पे हम लोग एनालिसिस करेंगे जो दो कंट्रीज हैं बहुत इंपॉर्टेंट, Germany एंड यूएस, उनके बारे में। Germany और USA का कंपैरिजन करके हम लोग देखेंगे कि एज एन इंडियन स्टूडेंट आपके लिए which country is a better destination, which country is a better choice, Germany या USA. तो चलिए आगे बढ़ते हैं। पहला जो पॉइंट हम लोग देखेंगे वो क्वालिटी ऑफ एजुकेशन है, उस पर डिस्कशन करेंगे। नो डाउट Germany की एजुकेशन बहुत अच्छी है, साथ के साथ साथ नंबर वन जो आज भी डेस्टिनेशन है क्वालिटी ऑफ एजुकेशन में वो यूएस है। बट वैल्यू फॉर मनी की बात अगर करें, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट की बात करें, तो यूएस की एजुकेशन कंपैरेटिवली बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है। वेयर एज Germany में आपको फ्री एजुकेशन मिलती है और अगर आप प्राइवेट इंस्टीट्यूशन में जा रहे हैं तो वहाँ पे भी आपको काफ़ी नॉमिनल एजुकेशन जो है मिल जाती है, वो यूएस से सस्ती ही पड़ती है। कॉस्ट ऑफ एजुकेशन के साथ साथ अगर कॉस्ट ऑफ लिविंग की बात करें तो कॉस्ट ऑफ लिविंग भी यूएस में बहुत ज़्यादा है। एंड अगर आप किसी बड़े शहर जैसे न्यूयॉर्क और इस तरह के किसी बड़े शहर में जाते हैं तो वहाँ पे आपका लिविंग एक्सपेंडिचर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। थोड़ा सा फीस के ऊपर मैं भी बात करूंगा। यूएस में अगर आप फीस की बात करेंगे और प्राइवेट यूनिवर्सिटी की बात करेंगे तो फिफ्टी थाउजेंड यूएस डॉलर्स तक आपको प्राइवेट यूनिवर्सिटीज की पर ईयर की फीस होती है। वेरएज अगर आप स्टेट फंडेड या पब्लिक यूनिवर्सिटीज की बात करेंगे यूएस में तो ट्वेंटी थाउजेंड से थर्टी थाउजेंड तक की यूएस डॉलर की जो फीस है वो यूएस यूनिवर्सिटीज में पे करना पड़ता है। Germany के बारे में कुछ बोलूंगा नहीं, आपको ऑलरेडी पता है। वीजा और वर्क अपॉर्चुनिटीज की बात करें तो दोनों कंट्रीज में पोस्ट स्टडी वर्क अपॉर्चुनिटीज आपको मिलती है। पढ़ाई के दौरान पार्ट टाइम जॉब अपॉर्चुनिटीज भी मिलती है। यूजी कोर्स में थोड़ा सा आपको इनिशियली प्रॉब्लम आती है, यूएस में आपको आठ नौ महीने हो जाने चाहिए यूएस में रहते हुए, तब आप यूजी कोर्स के दौरान आप पार्ट टाइम जॉब कर सकते हैं। वेराज अगर आप मास्टर्स लेवल के लिए जा रहे हो तो ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। इन केस ऑफ Germany, चाहे बैचलर्स हो चाहे मास्टर्स हो चाहे आपका जो लैंग्वेज प्रोग्राम है, twenty hours in a week and forty hours during your vacation per week आप वहां पर काम कर सकते हैं। एंड uh, देखिए, स्टेम प्रोग्राम्स की अगर हम लोग बात करें तो स्टेम के लिए Germany के जो इंजीनियरिंग प्रोग्राम्स है बहुत वैल्यू ऑफ मनी रहती है एंड सेम टाइम यूएस की भी रैंकिंग बहुत हाई रहती है। अगर बजट है तो US is also a good option. Budget कम है, जो कि जनरली इंडियन स्टूडेंट्स का बजट कम होता है, तो Germany is a better option. और देखिए, जो पोस्ट स्टडी वर्क वीजा की मैं बात बता रहा था, यूएस में जनरली आपको वन ईयर ओपीटी, इसमें ऑप्शनल प्रैक्टिकल ट्रेनिंग कहा जाता है पोस्ट स्टडी वर्क वीजा वाला जो पार्ट है उसको, और अगर आप स्टेम प्रोग्राम, जो कि कोई भी course science, technology, engineering, mathematics की फील्ड से लिंक्ड है, अगर आप ऐसा कोई प्रोग्राम यूएस से कर रहे हैं तो आपको तीन साल का स्टे बैक मिलता है। हाउएवर अगर हम लोग एच वन बी जो वर्क वीज़ा उसकी बात करें, उसके लिए लॉटरी सिस्टम है, वो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है। अभी यूएस की आपको कहानी पता है, स्टे बैक करना अगर चाहते हैं तो ग्रीन कार्ड लेने में तेरह से पंद्रह साल लग जाते हैं और थोड़ा सा हेक्टिक रहता है। हमेशा स्टूडेंट्स को स्ट्रेस रहता है कि कहीं भैया हम लोग को ये देश छोड़ के तो नहीं जाना पड़ेगा। वेरस जर्मनी के केस में आपको सीधा सीधा clear cut 18 month of job seeking visa है, जॉब लगी सेम फील्ड से रिलेटेड और या मिलते जुलते फील्ड से रिलेटेड तो वो फर्दर एक्सटेंशन होती है और बहुत जल्दी ईयू ब्लू कार्ड होता है एंड बहुत जल्दी आगे जाके आपको पीआर भी मिल जाता है। और अगर हम लोग IT sector, engineering sector, health care sector की बात करें तो दोनों ही कंट्रीज इक्वली गुड है। यहाँ पे यूएस में आपको इजीली जॉब मिल जाते हैं, साथ के साथ आपकी जो पे स्केल होता है वो भी हाई रहता है। जर्मनी में भी इजीली जॉब मिल जाती है, पे स्केल हाई रहता है। यूएस में एक ही एडवांटेज आपको यहाँ मिलता है, वो है लैंग्वेज का। यूएस में जो लैंग्वेज चलती है वो इंग्लिश चलती है, वेरा जर्मन में इंग्लिश कम चलती है, जर्मन ज़्यादा चलती है। लेकिन स्टिल हमारे पास में इतने स्टूडेंट्स गए, हम लोग ने सबको देखा है कि सब सर्वाइव अच्छे से करते हैं, एडजस्ट करते हैं, रहते रहते जर्मन भी सीखते हैं, लॉन्ग टर्म में करियर में ग्रो भी करते हैं, सिटीजनशिप तक भी हम लोगों ने देखी है स्टूडेंट्स को मिलते हुए, और एमएनसीज में जॉब करते हैं बहुत हाई पे स्केल्स में। You don't have to worry about anything while you going to Germany. And देखिए ये मेजर पॉइंट्स थे, जो मेजर डिफरेंसेस थे जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता था। एंड uh, मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। आप अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर्स के साथ हमारा वीडियो ज़रूर शेयर कीजिए। कोई क्वेरी हो, कोई क्वेश्चन हो तो नीचे के कमेंट सेक्शन में अपने क्वेरी या क्वेश्चन को ज़रूर पोस्ट कीजिए। May God bless you. I wish you a very happy learning.